तो वलकम बैक तो माई यूटीब चैनल आई होब सोब लोग आप अच्छे होंगे सेफ राइड करते होंगे तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ वीडियो जो है आज मारे छोटा सा व्लॉग है निकल गए कई कुपने के लिए आसपास राइड करने के लिए तो आज आ बारा खंबा मैट्रो स्टेशन टाइम हो गया है दो बच के 44 मिनट काफी टाइम से वीडियो नी मना रहा हूं अल्मोस्स हफता ही हो गया है हफते से पहले मैंने एक व्लॉग डाला था बात भी करूंग कि मैं मोटो व्लॉगिंग में क्यों आया मैं क्यों था मेरा क्यों आन इसा कुछ कंफर्म नहीं था कि मुझे स्कूटी लेना है मैं बाइक राइडर हूं मिरे पास पहले बाइक हुआ करती थी आस से तीन साल पहले यामा एफजिड और अब जो है मैं स्कूटी पर स्विच कर गया स्कूटी बेस्विच करने का रीजन ये था कि काफी स्पेशिय जाती है और फैमिली के लिए काफी अच्छी हो जाती है तो उसके परपस से मैंने स्कूटी ली थी और मेरा कुछ काम भी ऐसा था कि मुझे कुछ समान वगरा रखना पड़े तो उसके लिए मेरे को प्राप्लम ना आए स्कूटी काफी रिसर्च करने के बाद मुझे पता जला कि एंटॉर्क है बट एंटॉर्क में भी माइनिस पॉंट्स है वो आप लोगों पता ही होगा इसकी बाड़ी बाकी सब इसमें कुछ प्रॉब्रम नहीं है बाकी सब एक दब परफेक्ट है ऐसा को इस्यू नहीं अब सब्सक्राइब करें करते हैं मैं क्यूं आए मोटर व्लॉगिंग के अंदर मोटर व्लॉगिंग में आने का मेरा जो फर्पस था मुझे 22 चलाना और घूंपना फिरना बहुत जादा पसंद है मैं एक्चुली में इस फील्ड में था जिसमें मिरे को ऑल्मोस पर डे के अंद मेरे साथ प्राबलम क्या हो रही है कि मैं कर तो मोटो वलागिंग रहा हूं बट मेरे को अभी जो टॉपिक्स वगरा होते हैं पे अच्छे से बात करनी नहीं आ रही है यहां रहा है क्योंकि मेरे को जो हैबिट पड़ी हुए कान में एयरफोन लगाई और अपना घंटो घंटो चलते रहने वाली है तो वह हैबिट के हिसाब से मेरा मोटो वलागिंग वाला सीन है वह थोड़ा से डिफरेंट चल रहा है मेरे को थोड़ा सा उसकी है डालनी पर बिना हेलमेट के जा रहा है हाँ तो आप लोगों को पता होगा फील्ड पर जब भी चलते हैं तो हल्की बाइकों का यूज होता है 100cc 125cc बाइकों का यूज होता है तो मैं वहीं चलाता था मेरा स्केल जो था उससे काफी अच्छा इंप्रूव हो गया मेरे को मैं बता यहां उफिस में काम करता था महां पर میरा नाम रखा हूँआ था एक्शील में आप लोगों को बताना चाओंगा मेरा नाम यो रखा हूँआ था स्वी काइसे नम क्या तो तो अइसे नखला लेता था आप लुगे कि यार किसी को रिकमेंद Igarूआ तो कि आज को बाइक चला उसके बाद फिर पेंडमिक आ गया फिर पेंडमिक में मैंने काम छोड़ दिया जौग वगरा चली गई थी कंपनी में जॉब करता था महां चलरी वगरा को धंक से आ नहीं रही थी फिर काम छोड़ने के बाद घर बैठे दो साल तक नो काम नो धंदा यह स्कुटी ले ली थी स्कुटी के निकालना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो गया था यह कि यह स्कुटी मैंने दो साल की इस्टॉल्मेंट वे ली थी और मैंने ली थी 2020 में 2020 की स्टार्टिंग में जनवरी में ली थी और तभी पैंड़िमिक लग गया था आप लोगों पता होगा और उसके कि मैं इसकी इस्टॉल्मेंट बड़े अराम से निकाल लूँगा बलकि साथ दो साल से पहले पहले सारी खतम कर लूँगा तो मुझे उसकी प्रॉब्लम नहीं थी बस उसी इसाब से मैंने स्कुटी को उठा लिया और स्कुटी उठाने के बाद ही लग लग डाउन और हो ग आप लोगों जिनको नहीं पता है बाइक टेक्सी मैं बता दूं जितने भी जैसे आटो होते हैं कैब वगरा होती है इस तरीके से बाइक टेक्सी होती है बाइक पर दिली एंसी आर गुडगाओं वगरा में काफी चलती है तो मैंने वह उसकरी और उससे पर डे के अंदर ज ज्यादा प्रॉब्लम होती थी निकालने में अब बात करते हैं कि मैंने मोटो व्लॉगिंग क्यों शुरू करी मोटो व्लॉगिंग का काफी टाइम से क्रेज था यूट्यूब पर काफी वीडियो देखी मैं काफी मोटो व्लॉगर से मिला भी उनमें से एक टर्बो एक्स् क्योंकि मुझे बाइक चलाने का तो बहुत शौक था बस बाते करने नहीं आती थी कि रहा था कि वह भी सीख जाएंगे दिरी दिरे कोई दिक्कत ऐसी बात है नहीं है लोगों ने बोला कि पहले छोटे से स्टार्ट कर एक फोन से अटैच लगा कर कर ये वह वह अपने को सम को अधसिता हुआ था अपने पास वह था और मौस्ट 6,000 के आसपास वह वह 6,000 पर जो मैंने एक रखा था व्यूल और मुझे वीडियो गेम का भी काफी शोक आपको लोगों को बता दो मैं वीडियो गेम फोगर प्लेस्टेशन वह अगरा वह मेरा सपना है कि मैं एक दिन जरूर लूँगा और वो हाँ ले लूँगा बट पहले मैं अपना ड्रीम जो अभी चल रहा हूँ जिस पर उसको पूरा करूँगा सो डीजी सर्च करी यूट्यूब पे की राइडिंग करने के लिए क्या क्या चीजों के एक्विमेंट्स की ज़रूत होती है समझ में आया कि एक चैमरा चाहिए होता है कुछ माइक चाहिए होता है और सेफिटी गेर्स होते हैं है stigma जीए होने यह म्यूप होता है मेडेडी था बट सेफ्टी गेर्स कैमरा और मेरे पास नहीं था सबसे लो हेंड रीरे США अच्छा चैमरा मुझे मिल रहा था वह मुझे मि बजा ले तू और तू निकल जा तेज तो करीबन वह एमाजोन में मिल रहा था साड़े 11,000 वेगा और मैंने गयार साड़े 11,000 हो नहीं पाएंगे मेरे पास साड़े 6,000 पड़े और साड़े 11,000 मतब डबली हो गया अब मेरा दिमाग जो था थोड़ा खुड़ा फाती था साड़े 9,000 में कोई बीचरा 8,000 में कोई बेचरा 9,000 में तो सार्च करने पर एक बंदा मुझे मिल गया जो बीचरा ता साड़े 7,000 मैंने का यार यह डील हां से निकल गहीना तो सब कुछ मेरा धर धरा और रह जागा और क्योंकि मैं एक बार डिले करता हूं जो चीज वो म मस लग रहे हैं पंजाब नंबर है आशम तो क्या था मैंने सोच अधिए कर दूगा तो निकल दाया आगास से तो मैंने बात वात करी बंदा कहिरा साड़े साथ से पहले उसने 8 डिजाला वा था साड़े साथ कर दिया कहिरा इससे कम नहीं करूँगा जो कि वो जो उसका camera था जो मैंने लगाया हूँल। फे Hmm या उसकी नहीं हुआउया तो इस वजह से उसने वह बेच रहा था तो मैंने बिश्डकी है क्लाया हुआ सब्सक्राइब की ज़ सकता हो तो मैंने मैंने ममी से करीबं 15 100 पे एक्ष्रा और लिये और मैं चला गया कैमरा लेने और मैंने वो कैमरा लिया अब उसके बाद मेर को पता चला उसमें डी गार्ड भी डलता है अब है लेने के लेट के वैंने गार्त लें के लिए और बांने 500 पर उसे गिए hai म WordPress के लिए और तो भी अप गया टेक्र tickets कहıllावा यह सा रे चलाव हुआ है कि रहा उसके शिर चाहले डार्वी रखी है इसको नींदा आ रहा है ये भीड़ेगा कहीं दो पारव पारव पह पारव पार यह शोल रहा है वाहर वाहर बिल्क gieta में चल रहा यह ईवन दीन दया मैं है इसको नीड होश नी है ॲट 동 बाई पीछे का ढकन खुला हुआ है डकन खुला हुआ पीछे का भीड़ जागा कहीं पाइसे पेखे जाए तरह को दो कैमेरा और मेमरी काठ गी ले लिया और मेमरी कार्डा काठी पात को फिरने माउंट इसो या से उतना करके एक बीकार विडियो बनानी के घृ हिया के एक सैब बीना वॉइस के कुछ ब difí mi इस चार वीच्छला आप देखो के निचे नीचे QU दो बीडियोस हैं जिसमें मैंने कुछ बोला नहीं है, मैंने बोलने की कोशिश करी, बट उसमें जो वाइस हारी थी, उसमें मतलब आवाद बिल्कुली एक नंबर की घटिया आ रही थी, तो मैंने सोचा कि यार बिल्कुल एक दो वीडियो बनाते हैं, मैंने जुगार लगाया, नोकिया की आउ मेल बिल्कुल कोशिए की सबस्ERागर को अंधर ंडीयोजने की अटों यह आपकर आवाद मैं यह आपक ञेंदर की गरता स्विख्या, मतलब बनाते हैं कुछ आए ज़ने मेले हैं, दो सब्सक्राइव मेल कारकेन की लगाए कोश्या потому बोया का एमवम वाला माई काता है वो मैंने पर्चेस कर लिया वो मेरे को अल्मोस्ट पड़ा 200 अर्वेगा अब आपका होगे 200 वेगा कैसे मिल गया मेरे को वही ओवलेक्स से मैंने थोड़ी जाज परदाल करी उसने लिया हुआ था न्यू था ब्रैंड न्यू था सब कुछ यह दम तो वही मैंने 200 वेगा लिया एंड इसको यूज किया और यूज करने के बाद जो मेरे को मेरे को मेरी प्रॉब्लम मेरी पता चली कि ऐसा हो गया मेरे साथ की यार मैं वीडियो बना तो रहा हूं बट मेरे को टॉपिक ही नहीं समझ आए हम मैं बात क्या करूं कि मेरे बाइक पर बैड जाओ और बस लगे रहा हो चलते रहा हो कान मेरे अरफोन लगा के अब मेरे को उस चीज की आदा डालने में बहुत जादा टाइम लग रहा है तो यही था कि मैं चलतो देता था मैं अपना इंट्रो देता था हैलो वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैन सब्सक्राइब करने निकल रहा है या रैपीड उसे तो मैं आपके साथ एक व्लॉग भी बनाऊंगा और अपने जो यदि को स्किल् और जिसको जो चीज मुझे नहीं आती है उसको मैं क्या है कि यार जितने भी मोटो व्लॉगज रहना मैं कहता हूं यार मेरा ऐसा मनना है कि कोई भी सीख कर नहीं आया करेंसे जो भी आया वह यहीं policy से सीख और उदर गलतियां करके सीख तो तो मैं भी यही चीज सीख रहा हूँ कि यार गलतियां होंगी, मैं गुछ गलत बोलूँगा, या मैं ब्रेक लूँगा, एक चीज को बार बार रिपीट करना ही की चीज, वो चीज मैं काफी करता हूँ अपनी वीडियो के अदर, कि एक बात को मैं बार बार बोलूँगा, यह चीज की improvement करने के लिए मैंने decision ले लिया कि मैं daily vlog बनाऊंगा और जो अपनी improvement है इसको मैं और बढ़ाऊंगा तो आज का ये vlog आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो मेरी बात है अच्छी लगी हो तो प्लीज आर वीडियो को like कर देना और चैनल को subscribe कर लेना